हाई स्टूरेंट्स, आम दीवक दुजोरिया, वेलकम तो माई चैनल फोकस क्लासिस स्टूरेंट्स, अभी जो मैं आप लोगों के लिए लिखा है हूँ, टैंजेंट सीकेंट थेओरम है जो कि बोर्ड एक्जम पॉइंट आफ वी से बहुत इंपॉड़न थेओरम है और इस पर बहुत सारे questions इस पर बेस पूछे भी जाते है इसके अंदर क्या दिया है हम लोगों को बोला गया है कि अगर एक circle है और P क्या है एक exterior point है तब P से PT एक tangent है और PAB अगर एक secant है तो tangent की जो length है उसका square किसके बरावर होता है PA into PB यानिकि इस exterior point से first intersecting point की length और इस exterior point से second intersecting point की length के product acting की multiply के बरावर होता है तो PT square equals to PA into PB ऐसा हम लोगों को proof करना है अभी हम लोगों को construction करना है छोड़ा से हम लोगों ने construction किया A से T को join कर दिया और साथ में B से T को join किया तो ये construction का part हम लोगों ने किया अब आते हैं हम लोग proof की condition पे ये क्या है PT square तो जब भी कभी इस तरह के questions होते हैं तो हम लोग देखते है PT square है ना तो square यानि कि इस side के square की बात कर रहे हैं तो ये square तब ही आ सकता है सिर्फ और सिर्फ जब ये जो side है ना को भी दो triangles की side हो ऐसे triangles को compare कर है तो जब ये दो triangles की side होगी तब दो triangles सब लोगों ने क्या consider कर ली इस starting में PTB means PTB एक तो इस triangle की side हो सकती है दूसरा ये हो सकती है किसकी PTA इस triangle की side correct तो हम लोग ने दो triangles को compare करना है कौन-कौन से एक तो ये बड़ा triangle जिसके अंदर PT side आती है और ये छोड़ा triangle जिसके अंदर again PT side आती है तब ही हम लोग PT square लेकर आ सकते है तो चले compare करें तो हम लोग क्या कह सकते है सबसे पहले आते हम लोग यहाँ पे ये क्या है angle P angle P क्या है ये छोटे triangle का भी part है और ये बड़े triangle का भी part है तो पहले गया लिख रहे है हम लोग बड़े triangles के corresponding part लिख रहे है और फिर उसके बाद में छोड़े triangle के सो हम लोग उने बोला angle P किसके बराबर है angle P दोनों triangles का part है तो angle P equals to what angle P common दूसरी चीज हम लोग क्या देख रहे हैं हम लोग कह रहे हैं कि यह वाला जो angle है बड़े triangle का angle 1 name दे देते हैं इसको और यह छोड़े triangle का angle this one जो अभी अभी क्या किया है show किया है मैंने so this is angle 2 तब हम लोग क्या बोल सकते है angle 1 of bigger triangle is equals to angle 2 of smaller क्यों? क्योंकि एक theorem होती है और theorem क्या कहती है कि एक angle जो बनता है किसके बीच में एक chord जो कि कहा से point of contact से बनती है और एक tangent के बीच में जो angle होता है न वो alternate segment में बने हुए angle के equal होता है तो यह दो angles कैसे होंगे equal होंगे इसको अभी कैसे होता है वो अभी मैं बताने जा रहा हूँ इस question के बाद में तो क्या लिख सकते है हम लोग तो एंगल बीच में जो बना हुआ एंगल होता है न वो alternate segment में बने हुए एंगल के equal होता है तो इसी दियोरम के use किया हम लोगों ने अब हम लोगों ने क्या देखा there are two triangles और उन दो triangles के अंदर दो angles कैसे हैं इसका मतलब दौनों कैसे हैं similar triangles हैं तब हम लोग लिख सकते हैं therefore triangle which one P, T, B is similar triangle which one P, A, T right और एक क्राइटेरियन से एक क्राइटेरियन से दौनों triangles कैसे हैं similar है अब हम लोगों को चाहिए क्या P, T square चाहिए तो इदर से पहले क्या उठा है P, T ले लेते है so इसको ले लेते है P, T अगर इदर से P, T उठाया तो इदर से क्या उठाना पड़ेगा हम लोगों को P, A and this must be equals to अभी P, T के square चाहिए तो वो तभी आ सकता है जब इदर नीचे क्या हो P, T क्योंकि तभी cross multiply करने पर P, T square होगा तो इदर से क्या उठाना पड़ेगा हम लोगों को ये P, T उठाना पड़ेगा अगर इदर से P, T उठाना है तो इदर से P, V right so P, V upon P, T clear अब तो क्या करें cross multiply करते है so इसको क्या लिख सकते है P, T square equals to what P, A into P, V और ये ही क्या करना था हम लोगों को पूप करना था